पंद्रह नवंबर 2000 वह दिन हम सबों के लिए इसलिए खास है कि उसी रोज बिहार से अलग होकर अपने जारखन राज का निर्मान हुआ था कहा जाता है कि अपने राज का निर्मान आदिवासी विकास की अवधरना के साथ हुआ लेकि अख कहने में मुझे कोई हिचक नहीं है आपीस जनकारी से कोई भी वाकिप है कि जिनके विकास की अवधरना के साथ अपने राज का गठन हुआ था खुद उनका विकास नहीं अपने राज के आदिवासियों की कर रहे हैं हर बार चाहे हो राज अस्थापना दिवस के मौका हो आज़ादी दिवस का अउसर हो या संपूर आज़ादी अभी जन्वरी के मौका हो या सड़क की बात हो या सदन की बात हो और वक्त राजनेता उनके विकास की बात दुराते हैं, लिएकि बात दुराना बहिमानी नहीं बलकि पुरी तरह से बहिमानी नजराता है, क्योंकि आज भी आदिवासी उसी हालत में हैं, जिस तरह अपने राज के निर्मान होने से पहले थे, आज भी उनके हालात में कोई ज एक बार्सी हुई तब हुई जब आज 20 अदिवासी दिवस के मौके पर राज के गढ़वा जिला मुख्या लेके उत्सव गाडेन में भब कार्जक्रम कायुजन हुआ इस कार्जक्रम में कड़वा बिधायक तस्सूबेक मंत्री मितलेश ठाकुर बतोर मुक अथिती के रूप में सिरकत किये सब्या दिवस समधायक लोग उहाँ पर मौझूद रहे उनके दरा मंत्री का भब स्वागत किया गया साथ ही उस कार्जक्रम में मंत्री द्वारा भी अपने हां के संतत्ता सेनानी जो रहे हैं उनके वंस्जों को समानित किया गया सौल औरहा करके कारचकम का सुरुवाइब की शुरुवाइब कारचकम की सुरुवाइब मंत्री और मंच पर मौझूत सभी लोगों द human अब मिट्रीओं भी देख रहे हूंगे, इसकार्चकरम में मंच पर मुंतरी मौजूद हैं, जिला परशद या ध्यक्ष सांति देभी मौजूद हैं, सभी मंचासिन हैं, अधिवासी नेताइब भी हैं, साथ ही इसकार्चकरम में जो भी मंच पर हैं, उनके सौल रहा कर समानि किया गया, सभी कोई को, यह पहला मौका था, हम खबर नवीस हैं, हर बार जो कार्चकरम आवजुद होता है, कोई भी कार्चकरम में सिरकत करते हैं, हम लोग भी मजूद रहते हैं खबर-खबर करने के लिए ऐसा अदिवासी दिवस के मौके पर ऐसा काश्कम पहली बार देखने को मिला जहां पर सुतना सेनानी के महाजों को समानित करने के साथ जो भी अदिवासी समधाय के लोग इस कारश्कम में मौजूद रहे सब ही को महिलाओं को साड़ी और जो पूरु सदस थे उन्हें धोती देकर समानित किया गया यह पहला मौका था यह कहने में कोई हिचक नहीं है मुझे तो इसी कार्षक्रम में मंत्री जब मिडिया से मुखातिब हुए तो उनके दोरा साथ तरपर कहा गया चाहे वो संबधन में भी कहे कि आज तलक केवल अपने राज के वादिवासियों को वोट बैंक के रूप में इस्तमाल किया गया जब ही वोटिंग का मौका आया जब ही चुनाव आया उनके दिन बहुर जाने का वादा किया गया कि आप हमें सत्ता में लाइए आपकी सिति को हम सुधारेंगे लेकिन हालात उनके नहीं बदले उनकी सिति जस की तसरी ही लेकि वर्तमान जो सरकार सतासीन है मन्सोनी के सरकार उनके दोरा आदिवासियों की हक और अधिकार की बात केवल कहीं नहीं जा रही है बलकि जमीनी अस्तर पर काम भी किये जा रहे हैं उनके हालात में बदलाव हो रहा है अगर उनके हालात में बदलाव वर्तमान में नहीं होता रहता तो इतनी संख्या में मौझूदगी आदिवासी समधायक लोंक नहीं होती क्योंकि अगर उनके चेहरे पर मायूसी होती अगर वो नराज हो हालात करते हैं लेकिन ने इराद के साथ के बकास के कामने नहीं के जा रहे लिए हुए को आई आपको सुनाते हैं आज गढ़वा धार्खण मुक्ति मोर्चा जिला कमिटी के द्वारा विश्व आदिवासी दिवस के तहत आज यहां आज आदिवासी दिवस का आयोजन बहुत ही बड़े पैमाने पर आज यहां किया गया ऐसे तो पूरे गढ़वा जिले में और उसमें कारिक्रमों की रूप रेखा तयार की गई है पूरे देश से आदिवासी संस्कृती के आदिवासी समाजी कृती रिवाजों के बहुत सारे जानकार विसे सग्य उपस्थित हुए हैं और वहां अनेक से सनों में बहुत सारे कारिक्रम होंगे कि कैसे आदिवासी जो लोग बहुत आगे बढ़ चुके हैं, उनके समकच कैसे लाया जाया, इस पर भी बहुत सारी बाद विवाद होंगे, और बहुत सारे संस्क्रितिक कारिकरम भी वहां रखे गारे हैं, पुरे देश से के विभिन राज्यों से कला संस्क्रिति के छेतर में आदिवासी पहच सारे सारे आदिवासी समुधाय के लोग के लोग यहां कट्ये हुए, और यहां उन्होंने उस्सों के रूप में आज इस दिवस को मनाया हैं, य्ये जार्खन-मुक्ति-मर्चा की ही सोच हो सकती है जार्खन मुक्ति मोचा जिला कमिटी पूरी तरह से जार्खन के जो यहां के हमारे गढ़वा के जो आदिवासी हैं जो यहां के पिश्वय दलित हैं उनके इतो अधिकारों की रख्षाक के लिए हमेशा आगे बढ़कर आती है और 23 वर्सों में यह पिसला दो वर्सी ऐसा ह है हुआ है जब इतनी बड़े पैवाने पर पूरे राज्य में आदिवासी दिवस विस्वा दिवासी दिवस मनाया जा रहा है इसके लिए मैं मने मुक्त मंत्री का बहुत बहुत आबार वियत करना चाहूंगा कि आज तक किसी की सोज नहीं रही सिर्फ एक खाना पूर्ती की जाती थी विस्वा दिवासी दिवस के उसर पर, आज धरातल पर कैसे हम आदिवासी ओं का उठान कर सकें, कैसे उन्हें अपना हआदिकार दिला सकें, इसके लिए सभी עधिवासी समोदाय को जागरूब करने के बिए और उस पर चर्चा करने के लिए आयोज़न पिछले सरसुन पिछले साल से सुरू हुआ है और इसके दूरगामी परिणाम निश्चित रूप से होंगे और आदिवासी समुदाय जो आज पिछड़ा समुदाय कहा जाता है वो सभी समाज के समकच आकर खड़ा होगा यही उद्देश यह है हमारे मन्ने है मनसुर नजी का और हमार सहीयोग करें ताकि यह सुद्देश से इस राजय का अनुरबान कराया गया उद्देश पुरा हो यहाँ के अदिवासीओं को ठान के लिए यहां के मुलवासी यहां के जो पिछड़े दलित है उची जाती के जो गरीब लोग हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए इस राजय के दिर्बान किया गया, वो पुरा